जेनेरिक और ब्रांडेड दवाइयों में ऐसा क्या अंतर है कि डॉक्टर हमें जेनरिक दवाइयाँ नहीं लिखते हैं? दोस्तों नमस्कार, मैं हूं महेश शर्मा और आप देख रहे हैं optimum videos dehradun. दोस्तों, आमतौर पर सभी दवाएं एक तरह का केमिकल सॉल्ट होती हैं। इन्हें शोध के बाद अलग अलग बीमारियों के लिए बनाया जाता है। जेनरिक दवा जिस सॉल्ट से बनी होती है उसी के नाम से जानी जाती है। जैसे दर्द और बुखार में काम आने वाले पैरासीटामोल सॉल्ट को कोई कंपनी इसी नाम से बेचे तो उसे जेनरिक दवा कहेंगे। वहीं जब इसे किसी ब्रांड जैसे क्रोसिन के नाम से बेचा जाता है तो उसे उस कंपनी की ब्रांडेड दवा कहते हैं। चौंकाने वाली बात यह है कि सर्दी, जुकाम, बुखार और बदन दर्द जैसी रोज़मर्रा की तकलीफ़ों के लिए जेनरिक दवा महज दस पैसे से लेकर डेढ़ रुपये प्रति टेबलेट तक उपलब्ध है। ब्रांडेड में यही दवा डेढ़ रुपये से लेकर पैंतीस रुपये तक पहुंच जाती है। ब्रांडेड और जेनरिक दवाओं का गणित समझना ज़रूरी है, क्योंकि ब्रांडेड दवाओं के नाम पर दाम आसमान छूने लगते हैं और इलाज में आम आदमी की कमर टूट जाती है। दोस्तों, सारा खेल कमीशन का है। दरअसल दवाओं का पूरा खेल कमीशन और बिचौलियों का है। इसी में फंसकर लोग ठगे जा रहे हैं। जिस जेनरिक टैबलेट की कीमत बीस पैसे होती है उसे ब्रांड की चाशनी में लगाकर एक रुपये में बेचा जा रहा है, मतलब सीधे पाँच गुना ज़्यादा कीमत। इसे बड़े रूप में देखें तो सौ रुपये की दवा पाँच सौ में और पाँच सौ की दवा दो हज़ार पाँच सौ में। कीमत में यह अंतर इससे भी कम हो सकता है और ज़्यादा भी, ज़्यादा मतलब दस गुना तक। जेनरिक दवाओं को बढ़ावा देना है तो रेट भी नए सिरे से फिक्स करने होंगे। जिस प्रकार drug price and control order के तहत सरकार ने कुछ जेनरिक और ब्रांडेड दवाइयों का रेट बराबर कर दिया है, उसी प्रकार जेनरिक दवाओं के रेट में निर्माण और विक्रेता का निर्धारित फ़ायदा ही लिखा जाना चाहिए। हॉस्पिटल में जेनरिक दवाओं के बदले ब्रांडेड का पैसा वसूलने की शिकायत भी आती है। दवा कंपनियां ब्रांडेड दवा से बड़ा मुनाफा कमाती है। दवाओं की कंपनियां अपने मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव के ज़रिए डॉक्टरों को अपनी ब्रांडेड दवा लिखने के लिए खासे लाभ देती है। इसी आधार पर डॉक्टरों के नज़दीकी मेडिकल स्टोर को दवा की आपूर्ति की जाती है। यही वजह है कि ब्रांडेड दवाओं का कारोबार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है और यही वजह है कि डॉक्टर जेनरिक दवाएं लिखते ही नहीं हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी, इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और आगे भी मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, नमस्कार।